Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां बेबाक अंदाज। Dhaakad Khabar के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूं akram raess khAN। तेलंगाना की हैदराबाद पुलिस ने उन चारों आरोपियों को दोषी साबित होने से पहले ही सजा दे दी है, यानी कि एनकाउंटर में मार गिराया, वो भी सन्नी देओल स्टाइल में। जैसे आपने फिल्म में देखा होगा ना कि ना कोर्ट ना कचहरी, फैसला ऑन the spot उस तरीके का कर दिया है। क्या दबाव से बचने के लिए तेलंगाना सरकार ने ऐसा करा है या वाकई में तेलंगाना पुलिस ने एनकाउंटर किया है? ऐसे एनकाउंटर्स का क्या इतिहास रहा और वर्तमान में उनको कैसे देखा और समझा जा सकता है? बहुत सारे पहलू उभर रहे हैं हर और जब से एनकाउंटर हुआ है इसी को लेकर बातचीत की जा रही है। इंटरनेशनल मीडिया भी इस पर बहुत कुछ लिख रहा है। हम लोग भी बात करने जा रहे हैं इस मुद्दे पर Dhaakad Khabar के पॉलिटिकल एडिटर अनीस अहमद खान के साथ। लंबी पत्रकारिता का अनुभव रखते हैं, चालीस साल से पत्रकारिता की है दिल्ली के अंदर। दिल्ली को जवान होते हुए देखा। जवान से मतलब ये है कि दिल्ली के अंदर किसी ज़माने में पत्रकारिता का एक ही सेंटर हुआ करता था, वो था आईटीओ, सिमटा हुआ। अब तो निज़ामुद्दीन भी एक अलग सेंटर है, लक्ष्मी नगर भी एक अलग सेंटर, उसके बाद दरियागंज भी एक मीडिया का हब बना। हालांकि दरियागंज की भी स्थिति डामाडोल हो चुकी है, लेकिन इन्होंने देखा है बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारे एनकाउंटर्स को, बहुत सारी परिस्थितियों को। तो शुरुआत करते हैं सवालों की। पहला सवाल अगर मैं लूँ कि क्या ऐसे एनकाउंटर से कानून व्यवस्था सुधर सकती है? आप भविष्य को देखते हुए आज के हिसाब से कहाँ पाते हैं?
राइट फ्रॉम अगर हम आज़ादी से लेके अब तक देखें और ख़ास तौर पे ये 2014 के बाद जो माहौल चला है एनकाउंटर का, कि यानी एक प्रदेश को एनकाउंटर प्रदेश ही घोषित कर दिया गया था कि वहाँ पर रोज़ाना एनकाउंटर होते हुए दो तीन हज़ार के करीब करीब एनकाउंटर हुए। उसमें ज़्यादातर जो मारे गए वो मुसलमान थे, दलित थे, ओबीसी थे, और हाँ।
दलित थे, ओबीसी थे, यानी कि आप उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं। मैं आंकड़ा बता देता हूं, सात हजार से ज्यादा एनकाउंटर इस वक्त उत्तर प्रदेश में हो चुके हैं।
एनकाउंटर हुए।
कानून व्यवस्था जी
एक सी एक सी एफआईआर थी उनमें, वही जैसे कॉपी निकालते कॉपी टू कॉपी एफआईआर थी, वैसे एनकाउंटर हुआ।
हम्म।
मोटरसाइकिल पे हुआ एनकाउंटर, एक भाग गया, बिल्कुल वैसे ही कि जैसे कि तेलंगाना में हुआ। तेलंगाना में तीसरा एनकाउंटर जो ये कमिश्नर साहब हैं उन्होंने तीसरा एनकाउंटर किया, उसकी भी सेम इतिहास वैसे ही है जो दो इनके एनकाउंटर का रहा है, वो किसी बात के लिए किए गए हों।
हम्म।
तो एक बात जो आपने पूछी बहुत ज़बरदस्त सवाल है, क्योंकि आजकल बड़ी हल्ला मचा हुआ हर जगह के एनकाउंटर हुआ, बड़ा अच्छा हुआ, इनको गोली मार देना चाहिए, इनको जान से मार देना चाहिए, जला देते।
जला देना चाहिए,
तो आप एक तो आप अपने कॉन्स्टिट्यूशन की अवहेलना कर रहे हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ये है कि आप निरपराध को सज़ा नहीं दे सकते किसी भी हालत में, इसीलिए कोर्ट कचहरी बने हुए। आजकल क्या हो रहा है, इस जो जिस तरीके से हवा बनाई गई लिंचिंग के ज़रिए कि चोर भी पकड़ा तो उसको मार डाला, वो बात छोड़ दीजिए, गाय ले जा रहा उसको मार दिया ये। कोई पूछना नहीं, कुछ कहना नहीं, जय श्री राम कहो, नहीं कहा तो मार दिया। ये लॉ एंड ऑर्डर की बिगड़ी हुई स्थिति है जिसको ये एनकाउंटर मजबूत कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे कि मैंने बताया उत्तर प्रदेश के एनकाउंटर उसको मजबूत कर रहे हैं।
हम्म।
अब ये घटना हुई, ये घटना एक बड़ी दर्दनाक हादसे के बाद की गई, बड़ी जानबूझ के, बड़ी प्लांटेड तरीके से की गई, जैसा आप कह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और पुरानी आपने के जो समाचार देखे उसमें आपने कहा है इसमें कि बड़ी प्लांटेड तरीके से हुई, क्योंकि ऐसी चीज़ें करके सरकार उन मुद्दों से अपने को भटका देती है जिन मुद्दों पे चर्चा हो रही थी कर्नाटक तो कर्नाटका में जिस मुद्दे पे हो रही थी।
हम्म। हम्म। चर्चा होनी चाहिए। लेकिन मेरा सवाल जी, लेकिन मेरा सवाल मैं फिर वहीं आऊँगा, आप लंबा अनुभव रखते हैं, आपके सामने चौरासी भी हुआ है सर, कितना बड़ा कत्लेआम हुआ, उसके बाद बाबरी मस्जिद को ढाया गया, उससे पहले और उसके बाद में भी बहुत सारे दंगे हुए हैं, तमाम चीज़ें आपने देखी हैं। क्या आपको लगता है कि वाकई में एनकाउंटर हुए तो वो प्रदेश जो है वाकई में वहाँ पे कानून व्यवस्था अच्छी हो गई? जैसे आपने यूपी का एग्जाम्पल दिया, तो अगर कानून व्यवस्था अच्छी होती तो वो उन्नाव में लड़की को क्यों जला देते?
आज तक आज ही आज ही की घटना है कि उन्नाव में लड़की को तीन महीने करीब उसने कैद रखा, कैद रखने के बाद वो भागी, भागने के बाद स्टेशन जा रही थी, बुलाया, पकड़ के जला दिया।
जी।
उसमें सारे के सारे ब्राह्मण हैं, सभी अपर कास्ट के लोग हैं जिन्होंने एक दलित लड़की को जलाया और आज तक किसी अखबार ने वो चीज़ नहीं दी कि ये लड़की क्यों जली।
जी।
ये मेरी बात समझ में नहीं आई, ज़रा आपकी समझ में आए तो मुझे बताइए कि वो लड़की जली, मर गई, दिल्ली लाई गई, दिल्ली में मर गई, लेकिन इतना चर्चा उसका नहीं हो रहा जितना इनकाउंटर का है इसका हो रहा है।
हम्म। हम्म। कोई नहीं बता रहा, जबकि ये तक रिपोर्ट्स आई कुछ जगह पे कि एक किलोमीटर तक वो जली हुई हालत में गई है और किसी से उन्हें फोन मांग के तब पुलिस को फोन किया।
जली हुई बाहर तब पुलिस को फ़ोन किया। इसके अलावा निर्भय कांड देख लीजिए, किस तमाम चीज़ें देख लीजिए।
जी।
अगर ये एनकाउंटर ही किसी चीज़ का हल है तो आप ये समझ लीजिए फिर कोर्ट कचहरी की ज़रूरत क्या है, इनको बंद कर दीजिए, पुलिस को खुला फ्री हैंड दे दीजिए।
जी। हम्म।
ये एक
नहीं, उसको एग्जाम्पल में अगर हम देखें तो ऐसा तो पाते नहीं है कि सुधरी हो व्यवस्था कहीं भी, चाहे मुंबई हो दिल्ली हो, कानून व्यवस्था तो सुधरी नहीं।
आप ये बताइए, आप आप उत्तर प्रदेश को देखिए कि उत्तर प्रदेश में क्राइम कम हुए हैं। उत्तर प्रदेश में तो हालत ये हो गई कि पुलिस इंस्पेक्टर को भी मार दिया जाता है, एक जगह नहीं, बुलंदशहर में नहीं, आपके देखिए पुलिस वाले ने उठा के एक बे, बेगुनाह
बिल्कुल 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 बिल्कुल। जी। जी। जी।
उसको जा रहा था, वो आईटी स्पेशलिस्ट था, उसको मार दिया।
जी। हाँ हाँ, लखनऊ के अंदर जी।
और ये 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 चीज़ें तो हमारी नज़र में आ जाती हैं।
हम्म।
इसके अलावा क्राइम कितना बढ़ गया है यूपी में, आ, उसके अंदर ये दिल्ली देख लीजिए, दिल्ली में चैन स्नेचिंग देख लीजिए और किस तरीके से यहाँ भी जलाया जा रहा, मर्डर हुए कहीं।
तो फिर कैसे अंकुश लगे क्राइम पे, ये भी तो एक सवाल है ना सर। अगर पुलिस एनकाउंटर ना करे तो उसका खौफ नहीं होगा, अगर खौफ नहीं होगा तो क्राइम नहीं रुकेगा, तो फिर खौफ कैसे बने पुलिस का, ये बताइए।
अब देखिए साहब एक बात बताएं, ये देखिए कि ये पुलिस कहाँ से आई है, अंग्रेज़ों से आई है।
ठीक है।
उसके पहले पुलिस नहीं थे, अंग्रेज देखे गए, वो हमारे पर गवर्न करना चाहते थे।
हम्म। हम्म।
अब इंग्लैंड में जाइए, भारत की जो पुलिस है हमारे देश की, वो डंडा लेके हाथ में बड़े प्राउडली जाती है और चलाती है। हिंदुस्तान इंग्लैंड में जाइए, जिन्होंने पुलिस बनाई है उनके पास बैटन होता है और पुलिस वाला बैटन भी लहरा नहीं सकता, वो पीछे रखता है, उसको खौफ से खौफ नहीं कर सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
वो सिर्फ एक बैटन उनको उनको एक दिया गया है, मारने के लिए नहीं गए, यहाँ लाठियाँ मारने के लिए दी जा रही हैं।
हम्म।
और यहाँ क्या पुलिस कोई किस किस चीज़ पर पुलिस कंट्रोल कर पाई है ये बता दीजिए।
हम्म।
एनकाउंटर होते हैं, एनकाउंटर किस तरीके से होते हैं, एनकाउंटर वाले मरने वाले मर गए। भाई एक बात है, पूछिए तो इनकी साइकोलॉजी तो लीजिए, इन्होंने क्यों जलाया था। कई सवाल उठते, हो सकता है इनमें से ना हो कोई, इनमें से हो भी ना, अब आपके पास तो ख़त्म हो गया है।
हम्म। हम्म। और उस सीन की क्यों बात नहीं कर रहा है मीडिया, ये भी तो एक बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं। पर कुल मिला के चीज़ें देखकर यही निकलता है, आपने तजर्बे से बताया कि एनकाउंटर होने से कोई कानून व्यवस्था कहीं की सुधरी नहीं है। अब एक दिलचस्प पहलू है, ये मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूँ। वैसे 6 दिसंबर को हैदराबाद वाला एनकाउंटर हुआ है और 6 दिसंबर को 27 बरस पहले बाबरी मस्जिद को ढाया गया था। क्या ये महज इत्तेफाक है? इस पर ध्यान नहीं दिया ना जाना चाहिए, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
देखिए अकरम साहब, मैं कह चुका हूं कि मैं कह चुका हूं कि अक्सर, कभी कभी नहीं, अक्सर मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए एक चीज़ को इतना हाईलाइट किया जाता है कि मुद्दे उसमें सारे के सारे दब जाते हैं।
हम्म।
इस घटना को इस तरीके से महिमा मंडित करके किया गया कि फूल बरसाए जा रहे हैं, जो कि एक <coughs> जो यहाँ पे हिंदुत्व ताकतें हुए हैं, इनका स्टाइल ही ये है कि किसी चीज़ को आप देखिए साहब, हमारा जब मंत्री जाके एक जो मर्डरर है लिंचिंग का, जहाँ ये मर्डर हुआ था वो यूपी में, नहीं जयंत सिन्हा की नहीं, वो जो आपके यहाँ के यूपी के मिनिस्टर थे
जी। जी। हम्म। आप जयंत सिन्हा की बात कर रहे हैं और हम्म। अच्छा अच्छा, आप उनकी बात करें शर्मा जी की।
शर्मा जी की, और वो सल्यूट कर रहे हैं उससे को जाके अखलाक के हत्यारों को, हाँ वो वो मंत्री उनको बर्फी खिला रहे हैं और, और कोई कोई शर्म नहीं।
हम्म। हाँ, अखलाक के हत्यारों को तिरंगा में लपेट रहे हैं। पर मुझे लग रहा है
और यहाँ तक कि कातिल छोड़े जा रहे हैं।
हम्म। पर आपको नहीं लगता, मुझे लग रहा है कि एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है, एक धारणा बनाने की कोशिश की जा रही है कि ये हमारा तेलंगाना है, यहाँ पर बलात्कारियों को गोली मारी जाती है, ना कि तिरंगा में लपेटकर भारत माता की जय के नारे लगाए जाते हैं। आपको याद होगा ना कठुआ, क्या ऐसा कुछ बताया जा रहा है?
एक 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 चीज एक चीज आ, नहीं एक एक चीज एक चीज आप देखिए, ये हवा जब तेलंगाना से यूपी आएगी या मध्य प्रदेश जाएगी, ये जाएगी क्योंकि पुलिस वाले जब वाह वाही मिल रही है, पब्लिक को उनको सपोर्ट मिल रहा है, उनको फूल बिखेरे जा रहे हैं, तो पुलिस मार देगी उठा के, चलो यार झंझट ही खत्म है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। नहीं, क्या ये इसके लिए भी किया गया? मेरा सवाल ये है कि वो कह रहे हैं देखो हमारे हैदराबाद में हमने तो गोलियों से मार दिया बलात्कारियों को, बीजेपी का जम्मू कश्मीर में शासन था, वो तिरंगा में लपेट के और वो क्या नाम है जय भारत माता की नारे लगा रहे हैं।
भाई देखिए देखिए जो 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 ते, तेलंग तेलंग तेलंगाना में एक मसला नहीं था।
अच्छा।
तेलंगाना मसलों का, क्योंकि आप देखें हमारे जो भोंपू मीडिया है वो और स्टेट की तो कोई खबर देता नहीं है।
हम्म। हम्म।
तेलंगाना में कोई इतने मसले पड़े हुए हैं, पानी से लेके कावेरी से लेके तमाम मसले जिनके ऊपर
मैं मीडिया पे नहीं जा रहा हूं, मैं कह रहा हूं क्या सरकार ने ये दिखाने के लिए देखो हम तो गोली मारते हैं और बीजेपी की सरकार जो है वो भारत माता के जय के नारे लगवाती है बलात्कारियों के समर्थन में।
नहीं, वही वही वो बोले नहीं, वो भाई देखिए, अगर उन्होंने किया है, मैं इस बात को नहीं कहता, अगर उन्होंने किया तो ये सतही बात है।
हाँ हाँ हम्म
जिस तरीके से गोली मार के आपने क्या क्राइम दबा दिया, आपने डाइवर्ट कर दिया माइंड को, क्या आपने नौकरियाँ दे दी, और ये गुनाह क्यों पल रहे हैं, ये देखिए आप।
हम्म हम्म हम्म।
जो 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 सरकार सरकार का एक वो होता है कि वो ये देखती कि ये गुनाह पल क्यों रहा है।
क्या ये उस तरीके का हम्म पल क्यों रहा है? बहुत सही बात आपने की और मेरा सवाल भी इसी से जुड़ा हुआ है।
और ये आप आप ये देखिए, विदेशों में अगर पकड़े जाते हैं जिन्होंने स्प्रेड फाइट गोलियां चलाते हैं जिसमें कई लोग मर जाते हैं, तो उनको एकदम से सजाए मौत नहीं दी जाती दी जाती है।
हम्म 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 हम्म।
न्यूजीलैंड में देख लीजिए, अभी तक उसके ऊपर केस चल रहा है, स्टडी हो रही है उसके ऊपर कि आखिर इन्होंने किया कैसे।
लेकिन मेरा सवाल उसी से जुड़ा हुआ है आपसे, क्या ये ऐसा है कि जिस आदमी को दर्द हो रहा है बॉडी में उसको फिलहाल एकदम इंजेक्शन दे दिया जाए और इंजेक्शन देते ही वो सोचे ठीक है, या पूरी बॉडी का उसका डायग्नोस किया जाए, पता लगाया जाए बॉडी में किस चीज़ की कमियां हैं, किस चीज़ की उसको ज़रूरत है, उन तमाम चीज़ों की व्यवस्था की जाए।
जिसमें
यानी कि आप समझ गए होंगे पुलिसिंग अच्छी हो, कानून व्यवस्था अच्छी रहेगी, आपके कोर्ट कचहरी अच्छे रहेंगे तो अदालतों में मामले जल्दी निपटेंगे, उस पर ध्यान देने की जरूरत, या इंजेक्शन दे दीजिए।
देखिए अकरम साहब, अकरम साहब ये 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 एक नैरेटिव अगर ये हो गया तो किसी को भी गोली मार दी जाएगी और ये कहा जाएगा ये बदमाश था, कोई क्राइम किया उसने।
हम्म हम्म
और ऐसे कई चीज़ हैं, कई केसेस आपने तो क्राइम किया, कई केसेस ऐसे आए हैं कि सज़ा कोई भुगत रहा है, क्राइम किसी ने किया है।
हम्म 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 बहुत सारे मामले देखे।
बहुत सारे मामले ऐसे आज तक जेल में पड़े हुए हैं और उनके ऊपर संज्ञान लिया गया तो निकले, तब एक आध केस का तो पता चल गया।
हम्म हम्म हम्म।
तो पुलिस तो
ये राज्यों के बीच की लड़ाई है क्या? मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ।
नहीं, ला, रा, नहीं नहीं, ये राज्यों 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 के बीच की लड़ाई है नहीं है, ये त्वरित प्रशंसा प्राप्त करने का
मुझे लग रहा है राज्यों के बीच की लड़ाई बना दी है केसीआर ने ये, क्योंकि आपको लगता है पुलिस इतना बड़ा काम उठा सकती है बगैर सरकार के?
सरकार ने कहा होगा कि ठीक है मार दीजिए।
हाँ।
कई चीज देखिए, सरकार इतना नहीं सोचती जितना कि इससे कहीं ज़्यादा सोचती। आज ये देखिए, आज से एक महीने तक तेलंगाना की सारी समस्याएं ख़त्म हो गई।
हम्म हम्म
यहाँ तक कि आप ये देखिए कि आपके ओवैसी साहब जो वहीं से आते हैं, एमपी हैं, उनके मिनिस्ट्री में भी हैं उनके लोग, वो उनकी तरफ से कौन सा तगड़ा बयान आया है?
हम्म। हम्म। कोई बयान नहीं आ रहा। कहीं और पे एनकाउंटर हो जाता तो गला फाड़ फाड़ के वही वैसे चिल्ला रहे होते, संविधान की दुआई दे रहे होते।
हम बिल्कुल दुहाई दे रहे हो तो वहाँ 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 क्यों नहीं आए?
आप तो नहीं बोल रहे। तो मैं वही तो कह रहा हूं आपसे कि कहीं ना कहीं ये नैरेटिव सेट करने की कोशिश की जा रही है कि तेलंगाना में देखो हम बलात्कारियों को गोली मारते हैं और बीजेपी के जहां जहां पे शासन है वहां बलात्कारियों को भारत माता की जय के नारे लगा जाते हैं।
अब ये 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 आपकी आपकी सोच हो सकती है कि तेलंगाना वाले अपने आप को बड़ा बनाने के लिए इसके इसके माने तो स्टेट टू स्टेट फाइट की बात कर रहे हैं आप।
तो चल रही है, ये लग गया मुझे ऐसा, आपको ऐसा नहीं लग रहा, पर एक एंगल है उस पर।
नहीं, हमारा ख्याल ऐसा नहीं है, हमारा ख्याल ऐसा नहीं है। तेलंगाना तेल तेलंगाना ने अपने मसले दबाने के लिए ये एनकाउंटर हो गया। अब महीने डेढ़
नहीं, उसके यहाँ ऐसा कौन सा विरोध हो रहा है किसी चीज को लेके जो आप कह रहे हैं मसले वहां क्या एजिटेशन चल रहे हैं वहां पे?
आप देखिए ना, देखिए ना, कावेरी का, का, एजिटेशन अखबार में कहाँ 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 मैंने बताया ना कावेरी वाटर का
क्या आप चल रहे हैं वो ही बताइए ना कि वो उस चीज़ को दबाने के लिए। मुझे लग रहा है मीडिया घेर रहा था, उन्हें मीडिया का ध्यान बदल दिया।
मा, मा, नहीं का, कावेरी वाटर का चल रहा है तमाम चीज़ें चल रही हैं।
हाँ वो तो पुराने हैं कावेरी वाले तो सर।
मैं तो वो तो चल ही रहे हैं और वहाँ और मुद्दे क्या है?
हाँ हाँ
और वहाँ के मुद्दे ये नहीं हैं वहाँ के यही वहाँ तो आप ये देखिए कि जब पानी की लड़ाई होती तब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बसें चलना बंद हो जाती हैं ट्रेनें चलना बंद हो जाती हैं।
हम्म आपका ये कहना है कि लोकल में हम्म तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच है ना कावेरी वाला विवाद तो इनके बीच कहाँ है कावेरी का विवाद?
सारे सारे साउथ के बीच में चल रहा है आप जरा सारे साउथ के बीच में है वो विवाद जो चल रहे हैं।
अच्छा सारे साउथ के बीच है। हम्म चलिए, बहुत सारे पहलू निकलते हैं। हो सकता है लोकल स्तर पर घिरे हुए हों केसीआर, उन्होंने एनकाउंटर उनकी पुलिस ने कर दिया, सारे मुद्दों से ध्यान हटा दिया, लेकिन कहीं ना कहीं एक नैरेटिव ये भी क्लियर है, मान लीजिए।
भाई देखिए केसीआर की एक बात बताएँ कि मंदिर में वो किलो सोना दान कर रहे हैं किलो किलो सोना वो बेरोजगारी वहाँ पे जहाँ की तहाँ है वहाँ क्राइम भी है ऐसी बात नहीं है करना तेलंगाना नया स्टेट बना है अभी उसके नहीं आ रही लेकिन क्राइम भी है सारी चीज़ें वो सारे मुद्दे कहाँ चले गए उन्होंने अपना महल ही बना लिया।
हम्म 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 दो हजार तेरह में हम्म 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 चलिए, लेकिन वहां के मुद्दे, लेकिन वहां के मुद्दे लगता नहीं है कि हिंदी भाषी क्षेत्र में छाए हुए थे।
मुद्दे दबाने के लिए मुद्दे दबाने के लिए किया जाता है।
हिंदी भाषी क्षेत्र में बलात्कार छाया, केसीआर को लगा तो शायद उन्होंने नैरेटिव सेट करने के लिए सवाल खड़े कर दिए बीजेपी सरकार के लिए कि अब आप झारखंड में करके दिखाइए उस दलित बेटी का बारह लोगों ने बलात्कार किया, अब आप उन्नाव में करके दिखाइए कि उस लड़की को जिंदा जलाया गया दिन दहाड़े, करके दिखाइए ना। क्या ये स्टेट वर्सेस स्टेट की लड़ाई नहीं है? इस पर सोचिएगा। और क्या मीडिया का सारा नैरेटिव जो है इसी ओर नहीं चला गया? स्थानीय मुद्दे होंगे जिम्मेदार, बहुत सारे पहलू निकलेंगे, बार-बार आपके बीच आते रहेंगे, लेकिन कुल मिलाकर एक बात निकलती है कि एनकाउंटर करना कानून व्यवस्था में सुधार का प्रमाण नहीं हो सकता, क्योंकि अभी तक इतिहास के पन्नों से ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती है। बने रहेगा Dhaakad Khabar के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर हम आपके सामने होंगे हाजिर। फिलहाल अभी हमें दें इजाज़त।